बिग बॉस सीजन 17 के आखरी हफ़ते में मुनवर और मनारा क्यों हुए एमोशनल और घरवालों से रोहिच शिटी ने पूछे कुछ तीखे सवाल डे 103 की सारी हाइलाइट्स के लिए देखिए ये पूरा विडियो Big Boss मनारा को गार्ड़न एरिया में आने के लिए कहते हैं जहां वो अपने फान्स और लाइव ओडियन्स को देखकर काफी ज्यादा एक्साइटेर हो जाती हैं बिग बॉस मनारा की जर्णी को इंट्रड्यूस करते हुए कहते हैं कि मनारा घर में आने वाली पहली कंटेस्टेंट थी और वो दिल हाउस को पूरी तरहे डिजर्फ करती हैं बिग बॉस कहते हैं कि मनारा ने यहां कई दिल से रिष्टे बनाएं, लेकिन उनी रिष्टों ने मनारा को हमेशा टार्ड़ेट किया. बिग बॉस मनारा की जर्णी की विडियो प्ले करते हैं जिसमें उनके और मुनवर और अनुराग के साथ के बॉंड के कई खटे मीठे मुमेंस को दिखाया जाता है मनारा की विडियो, कॉमेडी, एमोशन्स, बिट्रेयल और अपने लिए स्टांड लेने वाले मुमेंस से भरी थी मनारा बिग बॉस को एक गेम की ऑपोचिनिटी देने के लिए थांक्यू बोलती है इसके बाद मुनवर स्टेज पर आते हैं और फैंस जम कर उनके लिए चियर करते हैं बिग बॉस मुनवर की शायरी बोलकर मुनवर की जर्णी को इंट्रिड्यूस करते हैं बिग बॉस के मुँसे अपनी शायरी सुनकर मुनवर काफी ज़्यादा खुश हो जाते हैं मुनवर की जर्णी विडियो में उनके और मनारा के बॉंड अभिशेक और अंकिता के साथ उनकी दोस्ती और आईशा के लगाए आलिगेशन्स के मॉमेंट से भरी हुई थी मुनवर अपने विडियो को देख कर काफी ज़ादा एमोशनल हो जाते हैं मनारा अंकिता से कहती हैं कि जो हम इस घर में आच्छल फील करते हैं वो बाहर काफी डिफरेंटली प्रोजेक्ट होता है मनारा अंकिता से अपने पास्ट बिहेवियर के लिए और कही गई बातों के लिए माफी मांगती है और अंकिता भी मनारा से कहती हैं कि इन सब बातों को भूल जाना चाहिए बिग बॉस सभी घरवालों को अक्टिविटी एरिया में आने के लिए कहते हैं और वहां सब घरवाले मिलते हैं रोहिट शिट्टी से सभी घरवाले आपस में बात करते हैं कि शायद यहां रोहिट शेटी आए हैं खत्रों के खिलाडी का सिलेक्शन करने रोहिट कहते हैं कि आप सभी लोगों के पूरे सीजन में यही प्रॉबलम रही है आप लोगों को लगता है कि आप लोग सब कुछ जानते हो और चीज़ें पहले से ही अजियूम कर लेते हो रोहिट शेटी कहते हैं कि आज मैं आया हूँ आप सब की जर्णी से जुड़े कुछ सवाल पूछने इस सीजन में आप किसको सपोर्ट कर रहे हैं हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं इस वीडियो को लाइक करें और इसी तरह के और भी वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें जस्ट शोबस को